मध्य प्रदेश ने सकल नामांकन अनुपात युद्ध में लंबी छलांग लगाई है। मध्य प्रदेश में 2021 से 22 में उच्च शिक्षा में सकल नामांकन अनुपात राष्ट्रीय औसत से आगे निकल चुका है। मध्य प्रदेश में 28.9 प्रतिशत सकल नामांकन अनुपात दर्ज हुआ, जबकि राष्ट्रीय स्तर पर वर्ष 2021 से 22 में 28.4 प्रतिशत है। इस उपलब्धि के बाद मोहन यादव बेहद उत्साहित नजर आए। उन्होंने खुद ये खुशखबरी प्रदेशवासियों को सुनाई और इसके लिए बधाई भी दी। बता दें कि मोहन यादव 2 जुलाई 2020 को शिवराज सिंह चौहान की सरकार में कैबिनेट मंत्री बने थे। उन्होंने उच्च शिक्षा मंत्री का कार्यभार संभाल रखा था। इस दौरान भी डॉक्टर मोहन यादव ने उच्च शिक्षा मंत्री रहते हुए जीईआर बढ़ाने के लिए लगातार प्रयास किए थे।
नमस्कार, मैं आपको सबको जानकारी देना चाहूँगा कि मध्य प्रदेश सरकार ने जब से नई शिक्षा नीति लागू की है, नई शिक्षा नीति लागू करने के बाद हमारे सकल पंजीयक दर में भी उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। आज हम आपकी जानकारी में बताना चाहूँगा कि 21-22 का जो सकल पंजीयक अनुपात जी आर अखिल भारतीय अट्ठाईस दशमलव चार की तुलना में अट्ठाईस दशमलव नौ दर्ज हुआ है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक नामांकन स्नातक स्तर पर लागू हुए हैं। मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि राष्ट्रीय औसत से आगे निकलना ये हमारी सरकार की बड़ी उपलब्धि है। मेरी अपनी ओर से सबको बधाई। और ये उल्लेखनीय है कि पिछले तीन साल पहले लगभग चार प्रतिशत के पीछे हम थे, लेकिन धीरे धीरे इस दिशा में लगातार प्रगति की है और वो भी कोविड की चुनौतियों के काल के बावजूद भी हमने न केवल अपनी गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का स्तर बनाए रखा, बल्कि नई शिक्षा नीति का भी सफलता से सभी स्तर पर लागू किया गया है। एक बार मेरी अपनी ओर से सबको बधाई।